सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल मानो या ना मानो को और दबाईए बेल आइकन लेटिस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों अब आप हमारे लेटिस्ट वीडियो देख सकते हैं और भी जल्दी हमारे एप को इंस्टॉल करके इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर जाके बस मानो या ना मानो हिंदी स्टोरी सर्च करें जो है बिल्कुल फ्री और इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा मानो या ना मानो दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा टोटका जिसे अगर आप करते हैं तो आपके घर में धन की वर्षा होने लग जाएगी तो दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं तकिये के नीचे अगर आप 5 रुपए का सिक्का रखकर सोते हैं और साथ में उसमें एक इलाइची भी रखते हैं तो इससे आपको कितने फायदे हो सकते हैं दोस्तो दुनिया में दो ही तरह के सुक होते हैं पहला अगर आपकी हेल्थ अच्छी है और दूसरा होता है आपके बास बहुत सारे पैसे हैं दोस्तो हमारे शास्त्रों में भी लिखा हुआ है कि अगर आपके पास बहुत सारा धन हो और आपके पास स्वस्षरीर ना हो तो आ हम पैसे का उप्योंग उस तरह से नहीं कर पाएंगे जिस तरीके से एक स्वस्त इंसान कर सकता है। दोस्तो अगर आपके घर में कोई बिमार रहता है या बहुत टाइम से किसी को कोई बिमारी लगी हो जो की बहुत दवाईयों और उप्चार के बात भी ठीक नहीं हो पा रही हो तो दोस्तो आज जो मैं आपको टोटका बताने जा रही हूँ इससे हर तरह की बुराई और बला प्रशा होने लग जाएगी दोस्तो इसके लिए आपको सबसे पहले लेना है पांच रुपए का सिक्का और उस पांच रुपए के सिक्के के जो भी बिमार वैक्ती है उसके उपर से साथ बार वार लेना है ध्यान रहे इसी वारते समय आपको कोई बात नहीं करनी है उसके पांच रुपए के सिक्के को रात को रख देना है रात को जब सोने के बाद आप उस सुबह उठेंगे तो उस पांच रुपए के सिक्के को वहां से निकाल लीजिए और उसे ले जाकर किसी कब्रिस्तान या समशान घाट में आपको गार देना है अगर आप अंदर नहीं ज ना चाहते तो आप बाहर से ही उस सिक्के को फैक सकते हैं दोस्तों ये टोटता करने के बाद आपको एक काम और करना है आपको उस बीमार वैक्ति के तक्ये के नीचे एक इलाइची रख कर सोना है आपको रोज रात को एक इलाइची रखनी है और अगले सुबा उस इलाइची को आपको फैक देना है ऐसा आपको कम से कम साथ दिन तक करना है और इसके बाद आप देखेंगे कि जो वैक्ति बीमार है वो धीरे धीरे ठीक होने लग जाएगा और उसके उपर की सारी परिशानिया दूर हो जाएगी तो दोस्तों ये था हमारा डोट का जिसे अगर आप करे आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में अपनी राय हमें जरूर भेजें आप अपनी राय हमारे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चैनल मानो या ना मानो को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह की अद्भुत अपन ये मानिताओं और घटनाओं के लिए देखते रहिए मानो या ना मानो